नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rupesh और आप सभी को हमारे YouTube channel Rupesh Talks में स्वागत है। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि 2023 में न्यू voter list कैसे डाउनलोड कर सकते हो किसी भी राज्य का। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। बट इससे पहले अभी तक हमारे चैनल पे नहीं आए थे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि इसी प्रकार का वीडियो आप लोगों को हमेशा देखने को मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो दोस्तों, न्यू voter list download करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि किसी भी क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। Then Chrome browser को ओपन करने के बाद सिंपली सर्च बार में सर्च करना है N V S P dot in. ये लिख करके सिंपली आपको क्या करना है, सर्च कर देना है। ये जैसे ही आप लिख करके सर्च करेंगे तो नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल का ऑफिशियल पेज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सो दोस्तों, कुछ इस तरह से राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल का ऑफिशियल पेज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सो दोस्तों, आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा download electoral roll PDF. So दोस्तों, आपको क्या करना है, सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज आपको सामने ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली सिलेक्ट वाले पे क्लिक करना है। Then उसके बाद आप जिस भी राज्य का voter list download करना चाहते हैं वो, वो राज्य यहाँ से आप क्या करेंगे, सिलेक्ट कर लेंगे। राज्य सिलेक्ट करने के बाद सिंपली आप क्या करेंगे, गो वाले पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप गो पे क्लिक करेंगे तो आपको राज्य का जो ऑफिशियल वोटर पोर्टल होगा उस पर आपको रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। सो दोस्तों, उसके बाद कुछ इस तरह का ऑफिशियल पेज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करते आना है। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करते आएंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे पॉपअप चलता हुआ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। आपको इन्हीं सभी में से एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इलेक्ट्रॉल फाइनल रोल, और आपको और आप नीचे देख सकते हो एक एक दो हज़ार तेईस को ये अपडेट हुआ है। मतलब इससे पहले जितना का भी वोटर कार्ड बना होगा उस सभी का लिस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सो दोस्तों, आपको क्या करना है, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे उस पर आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज आपको सामने ओपन होके आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेंगे। डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करने के लिए सिंपली आप क्या करेंगे, डिस्ट्रिक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। Then उसके बाद आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा वो डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ से अपना सिलेक्ट कर लेंगे। डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करने के बाद आपको सामने एक ऑप्शन देखने को मिलेगा असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी का, जिसका हिंदी होता है निर्वाचन क्षेत्र। सो दोस्तों सिंपली आप क्या करेंगे, इसमें आपका जो भी निर्वाचन क्षेत्र है वो क्षेत्र आप यहाँ से अपना सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पार्ट नंबर एंड नेम। जिस भी क्षेत्र का voter list download करना चाहते हैं वो क्षेत्र आप यहाँ से अपना सिलेक्ट कर लेंगे। क्षेत्र सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कैचअप का। तो सिंपली क्या करेंगे, आप इस कैचअप को इसमें डाल देंगे। कैचअप डालने के बाद सिंपली आप क्या करेंगे, शो पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप शो पे क्लिक करेंगे तो आप लोग नीचे देख सकते हो voter list download होना स्टार्ट हो चुका है। सो दोस्तों आप लोग देख सकते हो न्यू voter list download हो चुका है। सो चलिए दोस्तों इसको ओपन करके देख लेते हैं। सो दोस्तों कुछ इस तरह से आपके एरिया का voter list आपको सामने देखने को मिल जाएंगे। सो दोस्तों कुछ इस तरह से आप किसी भी स्टेट का अपने एरिया का voter list download कर सकते हो न्यू 2023 का। सो दोस्तों कुछ यह था आज के वीडियो। सो दोस्तों I hope video आप लोग को अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि इसी प्रकार का वीडियो आप लोग को हमेशा देखने को मिलता रहे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।